दोस्तों, आज की क्लास कंप्यूटर के उन प्रश्नों पर आधारित है जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की क्लास में हम उन प्रश्नों को देखेंगे जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट हैं, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आज हम ऐसे प्रश्नों को देखने वाले हैं। दोस्तों, इसके पहले का जो वीडियो मैंने अपलोड किया था उसमें मैंने बेसिक से हाई लेवल तक के क्वेश्चन के बारे में बताया था। आज का वीडियो ठीक उसके आगे की कड़ी है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो पिछला वीडियो जाकर के वॉच कर लीजिए, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों, यदि आप मेरा क्लास पहली बार अटेंड कर रहे हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट वीडियो मैं डेली अपलोड करता हूं। और अभी तक आपने अगर लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न जो आज मैंने लिया है, निम्नलिखित में से डब्ल्यू डब्ल्यू का सही रूप क्या है। आपको डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन यहाँ दिए हुए हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ आपको, यहाँ जो ऑप्शंस मैंने लगा रखे हैं ऐसा नहीं कि किसी एग्जाम में आए हों, आए भी हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये ऑप्शन जो है मैंने अपने मन से लगाए हैं। अगर आपको आंसर आता है तो जिससे आप आंसर, सही आंसर गेस कर सकें, इसलिए कंफ्यूजिंग वाले मैंने ऑप्शन लगा रखे हैं कि आप देखें और देख करके जो है सही आंसर क्या है उसको टिक करें। ठीक है दोस्तों, इसलिए मत सोचिएगा कि ऑप्शन जो मैंने लगा रखे हैं ये किसी एग्जाम में आए हुए आए आ, आ सकते हैं, कोई मैं नहीं कह रहा हूँ, गारंटी नहीं देता हूँ कि आए होंगे, आए होंगे। ठीक है, बस मैंने आपकी सहूलियत के लिए, आपकी जानकारी को बूस्ट करने के लिए मैंने ये ऑप्शन लगा रखे हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू का सही रूप बताना है। दूसरी चीज़ ये देखिए, क्वेश्चन कुछ हिस्सा Hindi में है, कुछ इंग्लिश में है। ठीक है, ऑप्शन इंग्लिश में है, आंसर इंग्लिश में है। तो देखिए, कंप्यूटर एक ऐसा लैंग्वेज है, कंप्यूटर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको अगर आप Hindi और इंग्लिश दोनों मिला के पढ़ेंगे तो अच्छे समझ में आएगा। अगर शुद्ध Hindi पढ़ेंगे तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। ठीक है, अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है और शुद्ध इंग्लिश लेके चलेंगे तो भी आपको दिक्कत होगी। इसलिए Hindi इंग्लिश अगर मिला के चलेंगे तो आपको समझ में अच्छे से आएगा। इसलिए मैंने दोनों चीज़ों का इस्तेमाल किया है। चलिए फिलहाल क्वेश्चन की बात करते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू का सही रूप बताना है। आपके ऑप्शन है window world wide, web working window, world working web, world wide web. World wide web. जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू का सही रूप क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब। यही आंसर सही है।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये तो आसान क्वेश्चन था, आप सबको आता था जो है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द का संबंध सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली से नहीं है? सूचना प्रौद्योगिकी मीन्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से नहीं है। मतलब कहने का मतलब ये है कि यहाँ जो भी शब्द यहाँ दिए गए हैं, ऐसा कौन सा शब्द है जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित नहीं है? साइबर स्पेस, डाउनलोड, प्रकाश भंडारण, मोडेम। अब साइबर स्पेस की अगर बात करें तो साइबर स्पेस तो इंटरनेट से संबंधित है, ठीक है, कंप्यूटर संबंधित शब्द है, डाउनलोड भी वहीं होता है और मॉडेम भी इंटरनेट या कंप्यूटर से संबंधित है। लेकिन अगर प्रकाश भंडारण की बात करें तो प्रकाश भंडारण ये कंप्यूटर से संबंधित शब्द नहीं है, तो इसलिए प्रकाश भंडारण क्या है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली का शब्द नहीं है। यही आंसर सही है। कौन सा? प्रकाश भंडारण। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उस हार्डवेयर डिवाइस का नाम बताइए जिसे कंप्यूटर का दिमाग कहते हैं, मीन्स ब्रेन। वो कौन सा डिवाइस है, कौन सा यंत्र है जो कंप्यूटर का ब्रेन कहलाता है? और ध्यान दीजिए, आपको यहाँ कह रहा है हार्डवेयर। अच्छा, यहाँ पे एक चीज क्लियर कर दूं जो है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर क्या होता है, अक्सर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, हार्डवेयर क्या होता है? ऐसी चीजें जिसको हम स्पर्श करके, छू करके महसूस कर सकें, वो हार्डवेयर है। जैसे कीबोर्ड है, माउस है, हुँ? आपका जो सीपीयू का बॉक्स है, ठीक है, रैम है, ठीक है, मतलब जितनी भी चीज़ें आंख से आपकी दिखाई पड़ रही हैं और जिसको आप छू सकते हैं, छू के महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है, वो सब क्या है? हार्डवेयर हैं। लेकिन ऐसी चीज जिसे आप देख तो सकते हैं, महसूस भी कर सकते हैं, लेकिन स्पर्श नहीं कर सकते, उसको टच नहीं कर सकते आप, वो क्या है? सॉफ्टवेयर है। ठीक है, मतलब जितने भी प्रोग्राम हैं, ठीक है, जितने भी प्रोग्राम हैं, ठीक है, विंडो है, एक्सपी है, ठीक है, जितने भी प्रोग्राम हैं, ठीक है, विंडो टेन है, ठीक है, जितने भी प्रोग्राम हैं, चाहे वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो, चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर हो, वो सब क्या है? सॉफ्टवेयर है। उसको हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, लेकिन छू नहीं सकते। ठीक, तो मेरे ख्याल से मेरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ क्लियर हो गया होगा। चलिए क्वेश्चन की बात करते हैं। उस हार्डवेयर डिवाइस का नाम को बताना है, नाम बताना है जिसे कंप्यूटर का दिमाग कहते हैं। आपके ऑप्शन है CPU, secondary storage, RAM, data input.
जी हाँ दोस्तों, क्या है? सीपीयू। बिल्कुल सही गेस किया आपने, CPU means central processing unit. CPU का फुल फॉर्म क्या होता है? Central processing unit. एक क्वेश्चन मैंने आज इंक्लूड नहीं किया है, पिछला जो वीडियो था उसमें एक क्वेश्चन था इसलिए मैंने आज नहीं लिया है। एग्जाम में ये भी अक्सर पूछा जाता है कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगर आपको सीपीयू को मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की Hindi में क्या कहते हैं अगर नहीं मालूम तो आज वो भी चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, बस आप लास्ट तक बने रहिए, आपको सीपीयू का Hindi जानने को भी मिलेगा। वैसे कंप्यूटर की Hindi क्या होती है आपको पता ही होगा, क्या कहते हैं? संगणक। हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर की Hindi क्या होती है, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, ठीक है। देखिए कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर दोनों में अंतर है, ठीक है। कंप्यूटर के आविष्कार की अगर बात हो तो नाम आएगा चार्ल्स बैबेज का, ठीक है। अगर कंप्यूटर की बात करेंगे नाम किसका आएगा? चार्ल्स बैबेज का। लेकिन अगर इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की अगर बात करेंगे तो उसमें नाम किसका लेंगे हम? एलन एम ट्यूरिंग का। जी हाँ दोस्तों, Alan M Turing. Electronic computer के आविष्कारक कौन है? Alan M Turing. लेकिन अगर हम चार्ल्स बैबेज की बात करें तो चार्ल्स बैबेज क्या है? ये कंप्यूटर के जनक हैं, फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है इनको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान रखिएगा एलन एम ट्यूरिंग बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हमारे देश से संबंधित क्वेश्चन है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर का नाम बताना है आपको। आपके ऑप्शन है चिप्स, अनुपम, परम पदम, फ्लो सॉल्वर पार्क। क्या होगा दोस्तों एकदम सही आंसर? बिल्कुल सही आपने गेस किया, अनुपम। जी हाँ, बिल्कुल अनुपम है ये, एकदम अनुपम, जैसा नाम वैसा इसका काम। अनुपम सुपर कंप्यूटर है हमारे देश का ये। किसने इसको डेवलप किया है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा ये कंप्यूटर डेवलप किया गया है, सुपर कंप्यूटर डेवलप किया गया है। क्या नाम है? अनुपम। चलिए अगला क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। इंटरनेट का जनक किसे कहा जाता है? इंटरनेट का जनक किसे माना जाता है? आपका ऑप्शन है Masayoshi Son, doctor Vinton G Cerf, Bill Gates, Bimal Jalan.
अब मैक्सिमम लोग तो कंफ्यूज होकर क्या करेंगे, बिल गेट्स पे टिक कर देंगे। भैया बिल गेट्स इंटरनेट के जनक नहीं है, माइक्रोसॉफ्ट के जनक हैं वो। हाँ, तो इंटरनेट का जनक कौन है? डॉक्टर विंटस जी सर्फ। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही आंसर है डॉक्टर विंटस जी सर्फ। ध्यान रखिएगा, इंटरनेट का जनक किसे कहा जाता है? डॉक्टर विंटस जी सर्फ। जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, जिस स्टाइल्स में पढ़ा रहा हूं, क्या आपको अच्छा लग रहा है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपका कमेंट हमारे उत्साह को बढ़ा देता है। केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई किसे कहा जाता है? केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई किसे कहा जाता है? चलिए, अब मैंने पीछे अभी कहा था ना कि मैं आपको सीपीयू का फुल फॉर्म बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, CPU means central processing unit. CPU का फुल फॉर्म होता है केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई। ठीक है, अब केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई किसे कहा जाता है? अब तो आराम से आप गेस कर सकते हो, हार्डवेयर कहेंगे, सॉफ्टवेयर कहेंगे, कंप्यूटर का मस्तिष्क या मेमोरी। जी हाँ दोस्तों, किसको कहेंगे? कंप्यूटर के मस्तिष्क, कंप्यूटर का ब्रेन है। कंप्यूटर का ब्रेन क्या है? सीपीयू। ठीक है, तो सीपीयू क्या है? कंप्यूटर का मस्तिष्क है। तो सही आंसर क्या हो गया? कंप्यूटर का मस्तिष्क। केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई किसे कहते हैं? कंप्यूटर का मस्तिष्क। पढ़ाते समय जो भी चीज़ें आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं, अगर कोई दिक्कत समझ में आती है तो उसको भी कमेंट बॉक्स में लिखिए जरूर बताइए। ऐसा नहीं कि मैं बहुत बड़ा तेजू खां हूँ, बहुत मुझे जानकारी है। ठीक है, गलतियाँ सबसे होती हैं, लेकिन गलतियों को अगर आप नकार देंगे तो वो सबसे बड़ी गलती हो जाएगी। इसलिए उसको बताइए जरूर, जिससे उसको सुधारा जा सके। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है। रिकॉर्ड, फाइल, बिट, बाइट। जी हाँ दोस्तों, बिट क्या है? बिट। रिकॉर्ड और फाइल की बात ही छोड़ दिए तो कोई मतलब ही नहीं है इस ऑप्शन का जो है। बिट और बाइट यहाँ जो ऑप्शन लगे हुए हैं दोनों, इन्हीं दोनों का मतलब है। ठीक है, बिट और बाइट में कितने का संबंध होता है? एक और आठ का संबंध होता है। तो बिट क्या है? सबसे छोटी इकाई है। ठीक है, कंप्यूटर डेटा नापने की सबसे छोटी इकाई क्या है? बिट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? कंप्यूटर में दो स्मृतियां होती हैं, दो मेमोरी होती हैं, एक परमानेंट मेमोरी और एक अस्थायी मेमोरी। तो RAM, RAM means random access memory. RAM जो है ये अस्थायी स्मृति है। ठीक है, मतलब हम जब भी कोई इंस्ट्रक्शन देते हैं ना जो है, कंप्यूटर को जो भी हम कोई संकेत देते हैं कीबोर्ड के माध्यम से, माउस के माध्यम से, तो चीज़ें कहाँ जाती हैं? रैम पे जाती हैं। ठीक है, रैम उनको थोड़ी देर रखता है, प्रोसेसिंग करता है, मतलब जब तक पावर रहेगी रैम वर्किंग कंडीशन रहता, पावर जैसे ही कट होगा रैम की स्मृति चली जाती है। ठीक है, रैम उसको भूल जाता है। रोम क्या है? इसको बोलते हैं रीड ओनली मेमोरी। रैम क्या है, रोम क्या है? Read only memory. तो रोम को हम परमानेंट मेमोरी कहते हैं। कंप्यूटर क्या है ये? परमानेंट मेमोरी है, रैंडम क्या, रीड ओनली मेमोरी। रोम मतलब रीड ओनली मेमोरी, रैम मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो रैम क्या है? अस्थायी स्मृति है। रोम क्या है? अस्थायी स्मृति है। तो सही आंसर क्या हो गया? रोम। ठीक है दोस्तों, चलिए हार्ड डिस्क भी आंसर सही है, ठीक है, लेकिन आप अगर सेव करते हो उसमें तो ऑप्शन में अगर हार्ड डिस्क दिया है तो हार्ड डिस्क पर आप टिक मत करिएगा। अस्थायी स्मृति की अगर बात होगी, परमानेंट मेमोरी की अगर बात करेंगे तो परमानेंट मेमोरी में नाम किसका आएगा? रोम का नाम आएगा। ठीक है, रीड ओनली मेमोरी पे आप टिक करेंगे, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। इंस्ट्रक्शन के समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? ठीक है, देखिए हम कंप्यूटर को क्या करते हैं, पहले से ही ढेर सारे इंस्ट्रक्शन दे के रखते हैं। ठीक है, बाद में हम उसके आधार पर क्या करते हैं, कंप्यूटर से काम करवाते हैं। तो जो इंस्ट्रक्शन हम देते हैं उस इंस्ट्रक्शन को क्या कहा जाता है? इंस्ट्रक्टर कहते हैं, प्रोग्राम कहते हैं, कंपाइलर कहते हैं या मेंटर कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, क्या कहते हैं उसको? एकदम बिल्कुल सही आपने गेस किया, क्या कहते हैं? प्रोग्राम कहते हैं। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है ये। इंस्ट्रक्शन के समूह को क्या कहते हैं? प्रोग्राम कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कौन सा है? भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कौन सा है? दोस्तों, इसके पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत रेलवे आरक्षण केंद्र कौन सा है या आरक्षण केंद्र वाला स्टेशन कौन सा है, रेलवे स्टेशन कौन सा है, प्रथम कंप्यूटरीकृत रेलवे स्टेशन कौन सा है। ठीक है, अगर आपको जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, नहीं जानकारी है तो पिछले वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके उसको देख लीजिएगा। आज ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को आज लिया है। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कौन सा है? ऑप्शन आपके हैं मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, नई दिल्ली। क्या हो सकता है आंसर सही?
बिल्कुल सही, क्या होगा? नई दिल्ली। हाँ, ध्यान रखिएगा, क्या? नई दिल्ली। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कौन सा है? नई दिल्ली। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मेगाबाइट में क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता, जनसंख्या घनत्व, कंप्यूटर की स्मृति, शक्ति व्यय की क्षमता। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही, कंप्यूटर की स्मृति को हम नापते हैं किसमें? मेगाबाइट में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कंप्यूटर के संबंध में ALU का क्या तात्पर्य है? ALU, algebraic logic unit, arithmetic logic unit, algebraic local unit, arithmetic local unit. ठीक है, देखिए पहली बात तो ये आप अल्जेब्रिक से कंफ्यूज मत होइएगा, अल्जेब्रिक का कोई मतलब नहीं है कंप्यूटर में, पहली बात तो। हाँ, अर्थमेटिक का संबंध है क्योंकि कंप्यूटर गुणा भाग करता है, और यल का मतलब लॉजिक, कंप्यूटर लॉजिक करता है, लॉजिक तो लगाता ही है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? लोकल तो होगा नहीं, पहली बात तो। कोई लोकल यूनिट है क्या? कोई पुलिस की इकाई थोड़ी है, सीआईडी थोड़ी है, लोकल यूनिट। ठीक है, क्या होगा? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, यही सही आंसर है। ALU का मतलब क्या होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। चलिए, अच्छा एक चीज यहाँ पे और क्लियर कर दूं, जो ALU है ना, यही जो हिस्सा है कंप्यूटर का, यहीं से गुणा भाग जोड़ घटाने का सारा जो है लॉजिक है यहीं पर होता है। गुणा भाग से संबंधित कोई भी काम अगर कंप्यूटर से हम करते हैं तो ALU ही क्या करता है, उसको परफॉर्म करता है, उसका प्रोसेसिंग करता है। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 14, पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की? मतलब कंप्यूटर की पहली भाषा का नाम बताना है। ठीक है, कंप्यूटर के लिए कौन सी भाषा सबसे पहले विकसित की गई? कोबोल, केशिक, फोर्ट्रान या पास्कल? जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली भाषा जो विकसित की गई वो कौन सी थी? फोर्ट्रान। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? Wipro, HCL Tech, Infosys, TCS। भाई अगर सॉफ्टवेयर कंपनी की बात आएगी, सबसे बड़ी कंपनी की बात आएगी तो वो तो है क्या? TCS। जी हाँ दोस्तों, TCS भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है। दुनिया का पहला कंप्यूटर कौन सा था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अल्ट्रास, इनिक, टैंडी या नोवेला? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही आपने गेस किया है, इनिक एकदम सही आंसर है। दुनिया का पहला कंप्यूटर कौन सा है? इनिक।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूचना का राजपथ किसे कहा जाता है? थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। अब ये सूचना का राजपथ कहाँ से आ गया? राजपथ तो दिल्ली में है भैया ना, लेकिन यहाँ पे क्या कहा गया है? सूचना का राजपथ, इंफॉर्मेशन का राजपथ, ठीक है। पथ वो भी कैसा, रास्ता वो भी कैसा, राजपथ, राजाओं के चलने का रास्ता। हाँ, क्या होगा? इंटरनेट, ईमेल, सेलुलर फोन या कंप्यूटर। आप में से बहुत सारे लोग ईमेल पे जाके टिक करके चले आएंगे, सूचना का राजपथ ईमेल। नहीं दोस्तों, क्या है? इंटरनेट भैया, इंटरनेट रहेगा तभी नहीं ईमेल भेजोगे आप। तो सूचना का राजपथ क्या है? इंटरनेट। सूचना का राजपथ किसे कहा जाता है? इंटरनेट को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पिछले वीडियो मैंने बताया था कि कंप्यूटर को इनमें से कौन सा कार्य करता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया, कौन सा कार्य करता है ये भी पूछा जाता है, कौन सा कार्य नहीं करता है ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। आपके ऑप्शन है प्रोसेसिंग, डेटाबेस, कंट्रोलिंग, अंडरस्टैंडिंग। देखिए दोस्तों, कंप्यूटर प्रोसेसिंग तो करता है, निश्चित प्रोसेसिंग अगर नहीं करेगा तो काम कैसे होगा? कंप्यूटर क्या करता है? प्रोसेसिंग तो करता है, डेटाबेस भी बनाता है, कंट्रोलिंग भी करता है, लेकिन भैया सबसे बड़ी जो अजीब बात है वो क्या है? अंडरस्टैंडिंग। कंप्यूटर के पास से अंडरस्टैंडिंग नहीं है, समझ नहीं है उसके पास। जब तक उसको आप बताओगे नहीं कि नाचो तब तक वो नाचेगा नहीं। आप कहोगे गाओ तो गाएगा, आप कहोगे लिखो तो लिखो लिखेगा, आप कहोगे कि ये जोड़ो तो जोड़ेगा, ठीक है। आप नंबर लिख के छोड़ दो तो जोड़ेगा नहीं, जब तक उससे आप कहोगे नहीं, जब तक उसको साइन नहीं लगाओगे आप प्लस का, तब तक वो जोड़ेगा नहीं, ठीक है। तो कमांड आपको, जब तक आप कमांड नहीं देंगे तब तक वो कार्य नहीं कर सकता, मतलब उसके अंदर अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है। तो ये आंसर सही है, कौन सा? अंडरस्टैंडिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं। इंटीग्रेटेड चिप, आईसी चिप मतलब इंटीग्रेटेड चिप, ठीक है। सीसा से बनता है, कॉपर से, क्रोमियम से या सिलिकॉन से? जी हाँ दोस्तों, आईसी चिप जो बनाई जाती है वो किससे बनती है? सिलिकॉन से बनाई जाती है, सिलिकॉन की बनी होती है, ठीक है। इंटीग्रेटेड जो चिप होती है वो किसकी बनी होती है? सिलिकॉन की बनी होती है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सिलिकॉन वर्ल्ड अभी ऊपर आया है, तो सिलिकॉन वैली के नाम से किस शहर को जाना जाता है? जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुंबई को, कोलकाता को, नई दिल्ली को या बेंगलुरु को? जी हाँ दोस्तों, बेंगलुरु को। बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम कंप्यूटर की कंपनियां, सॉफ्टवेयर कंपनियां, हार्डवेयर कंपनियां कहाँ हैं? बेंगलुरु में ही स्थित हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है।
दोस्तों, आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपकी जो भी सुझाव हैं, शिकायतें हैं, वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आपके सुझावों का इंतजार रहेगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो Please चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण वीडियो मैं डेली आपके लिए अपलोड करता हूं। और अभी तक आपने अगर लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। भाई क्लास का टाइम खत्म हो चुका है, अब तो लाइक कर दीजिए। चलिए, thank you.